नमस्कार, जय हिंद बच्चों। आप सभी बच्चों का TARGET with alok के ऑनलाइन संस्थान में स्वागत है बच्चों। बच्चों हम लोग फिलहाल अभी SSC MTS 2023 के लिए अर्जुन बैच में पढ़ रहे हैं, जिसमें बच्चों काफ़ी सारे टॉपिक आपके हो चुके हैं। आज बच्चों आपका एलिगेशन पढ़ना है, हमें मिश्रण पढ़ना है। तो बच्चों देखिए, सबसे पहले अगर हम मिश्रण की बात करें तो इसमें कॉन्सेप्ट अगर हम ध्यान दें तो देखिए बच्चों, मिश्रण पहले होता क्या है। जैसे बच्चों दो या दो से अधिक प्रकार की वस्तुओं को अगर हम मिला दें तो आपका मिश्रण तैयार होता है, ठीक है ना। जैसे मान लीजिए अगर आपका कुछ मिल्क है, देखिए बच्चों अगर कुछ आपका मिल्क है और कुछ आपका वाटर है, ठीक है ना। और बच्चों दोनों को हम एक ग्लास में लेकर मिला दें तो आपका मिश्रण तैयार होगा। और हमेशा ध्यान रखिएगा बच्चों, मिश्रण को हमेशा हम बीच में लेते हैं और उसके बाद जब एलिगेशन लगाना होता है तो हम दोनों के बीच का अंतर लेते हैं, ठीक है बच्चों। अब देखिए बच्चों, यहाँ अगर हम अंतर की बात करें तो देखिए बार बार ये टर्म यूज होगा और बहुत लोगों को कंफ्यूजन रहती है। तो बिना फॉर्मूले के अगर हम सॉल्व करना चाहते हैं तो उसका सबसे आसान तरीका क्या होगा, हम अंतर को समझेंगे कि बच्चे आपका जो अंतर होता है वो अंतर क्या होता है। जैसे बच्चों अगर हम आपसे पूछें कि बताइए, सबसे पहले अगर हम पूछे पांच और तीन के बीच का अंतर, ठीक है ना। और बच्चों हम अंतर आपसे पूछते हैं, ठीक है ना, तो पांच और तीन के बीच का अंतर क्या होगा, तो पांच ये बच्चों पांच और तीन के बीच का अंतर। तो बच्चों अगर हम अंतर की बात करते हैं तो जैसे बच्चों अगर हम पांच और तीन के बीच का अंतर देखें तो बच्चों यहाँ आपका पांच और तीन या तीन और पांच, तो बच्चों अंतर का मतलब सिर्फ आपको समझना है कि अंतर का मतलब क्या होता है। तो अंतर मतलब क्या होता है, बड़े में से छोटे को घटाना, बड़े में छोटे को घटाना, छोटे को घटाना, ठीक है ना। इस बात को आपको बच्चों हमेशा ध्यान रखना है। तो देखिए बच्चों, जैसे अगर हम कहें तीन और पांच के बीच का अंतर क्या है, तो आप कहेंगे सर यहाँ आपका बड़ा संख्या, बड़ी संख्या कौन सी है, पांच, पांच में से तीन को घटा दे तो कितना, दो के बराबर। तो बच्चों अंतर कितना हो जाएगा, दो के बराबर। उसी तरह बच्चों अगर हम आपसे पूछें कि माइनस तीन और माइनस पांच के बीच का अंतर क्या होगा, तो आप कहेंगे सर अगर माइनस में हम जितना पीछे जाते जाएंगे संख्या उतनी छोटी होती जाएगी। तो बच्चों इन दोनों में से बड़ी संख्या कौन सी होगी, तो आप कहेंगे सर बड़ी संख्या आपकी माइनस तीन होगी। तो बच्चों माइनस तीन में से माइनस पांच को घटा दीजिए तो यहाँ आपका तीन माइनस तीन और प्लस में पांच, तो अंतर कितने का आएगा, दो का। तो बच्चों अंतर कभी भी माइनस में नहीं आता है, इस बात को आप समझिएगा। तो बच्चों बड़ी संख्या में से छोटी संख्या को अगर हम घटा दें तो आपका अंतर कहलाएगा, हमेशा इस बात को ध्यान रखना है। इसी तरह बच्चों, और वैसे अगर आप चाहें तो इस बात को नंबर सिस्टम यानी लाइन पर भी समझ सकते हैं, ठीक है ना। जैसे अगर ये हम लाइन बना दें तो ये आपका जीरो है, तो माइनस एक, माइनस दो, माइनस तीन और उसी प्रकार से माइनस चार और यह आपका माइनस पाँच। तो बच्चों अगर माइनस तीन से माइनस पाँच पर आना चाहते हैं तो बच्चों आपको दो कदम पीछे आना पड़ेगा। तो बच्चों दोनों दोनों के बीच का अंतर कितना हो जाएगा, तो यह आपका दो के बराबर। आप बच्चों आसानी से इस बात की पुष्टि कर सकते हैं, ठीक है ना।
अब बच्चों उसी तरह अगर हम पूछ दें कि बताइए माइनस तीन और पांच के बीच का अंतर क्या होगा, तो बच्चों यहां से आप आसानी से कह सकते हैं यह आपका एक दो तीन चार पांच और यह आपका माइनस तीन एक दो और तीन। तो बच्चों दोनों के बीच का जो अंतर है माइनस तीन, तो बच्चों यहाँ अंतर जीरो से या तीन पीछे जाएंगे और ये पांच आगे जाएंगे, तो बच्चों अंतर कितने का होगा, आठ का। ठीक है बच्चों, तो यहां से हम आसानी से कह सकते हैं कि यहां अंतर क्या होगा, बड़े में से छोटे को घटाना, तो माइनस में तीन, तो बच्चों यह कितना हो जाएगा, आठ। तो बच्चों एक बात ध्यान रखना है, अगर दोनों का साइन सेम रहेगा तो दोनों के बीच गैप क्या रहेगा, कम रहेगा, और अगर बच्चों दोनों के बीच का गैप आपका अधिक होगा जब दोनों का साइन क्या होगा, सेम होगा। तो आपको ये बात याद रहेगा हमेशा कि दोनों का साइन सेम है तो गैप कम होगा, दोनों का साइन अलग अलग है तो गैप क्या होगा, ज्यादा होगा। अभी दो से तीन दिन पहले हम सारी बातें यही पढ़ाए हैं, आपका परसेंटेज में भी हमने पढ़ाया था, अंकों वाला एक चालीस अंकों से फेल हो जाता है, एक पास अंक से इतना अधिक लाता है, वही सारा कॉन्सेप्ट है। सारे चैप्टर में बच्चे हम एक ही कॉन्सेप्ट बता रहे हैं, कहीं भी रटने की आपको आवश्यकता नहीं पड़नी चाहिए, ठीक है ना। देखिएगा अब जैसे क्वेश्चन पर आते हैं, अब यहां बच्चों आपका क्वेश्चन है तीस परसेंट अल्कोहल की मात्रा वाले शराब में तेईस परसेंट अल्कोहल की मात्रा वाली एक अन्य शराब को मिलाने पर प्राप्त मिश्रण में अल्कोहल की मात्रा छब्बीस परसेंट है। दोनों प्रकार के शराब को किस अनुपात में मिलाया गया है? तो बच्चों देखिए, सबसे पहले इधर आप अल्कोहल को रख दें, ठीक है ना, और इधर बच्चों आप पानी को रख दें, ठीक है ना। तीस परसेंट अल्कोहल की मात्रा में शराब में तेईस परसेंट अल्कोहल की मात्रा वाली एक अन्य शराब, तो दूसरा अल्कोहल, अल्कोहल वन और अल्कोहल टू, ठीक है ना। ये आपका पहला जाम और ये आपका दूसरा जाम, दोनों जाम को एक साथ मिला देंगे तो मिश्रण तैयार होगा, ठीक है बच्चों। और आपने सुना भी होगा, जाम से जाम जब मिल जाएगा तो क्या बन जाएगा, मिश्रण बन जाएगा, ये बात आप कह सकते हैं। तो देखिए पहले में आपका जाम कितना परसेंट है, तीस परसेंट, दूसरे में जाम कितना है बच्चों आपका, तेईस परसेंट। और बच्चों अगर दोनों को मिला दे तो क्या बन जाएगा, महा मिश्रण। तो यह मिश्रण कितना है आपका, मिश्रण में अल्कोहल कितना है आपका, तो यह आपका छब्बीस परसेंट दिया हुआ है बच्चों, ठीक है ना। तो बच्चों अगर हम अल्कोहल लेकर चल रहे हैं तो अल्कोहल का प्रतिशत पहले वाले में कितना है तीस, दूसरे वाले में कितना है तेईस, और दोनों को मिला दे तो कितना है तो छब्बीस। तो बच्चों इन दोनों के बीच का अंतर कितना, तो यह आपका चार, इन दोनों के बीच अंतर कितना तो तीन। तो बच्चों यह आपका अनुपात क्या आ जाएगा, तीन और चार का। तो बच्चों मिश्रण का जो अनुपात होगा वह क्या होगा, तीन और चार का। बच्चों यहां से आप आंसर दे सकते हैं कि हमारा इस प्रश्न का जो सही उत्तर होगा बच्चों वह क्या हो जाएगा, तीन और चार के बराबर, ठीक है ना। सिंपल तरीका है बच्चों आपका, ठीक है। अब देखिए इसके बाद फिर यहां आपका क्वेश्चन है, एक व्यापारी एक व्यापारी ने 220 केजी चीनी में से कुछ मात्रा 20 परसेंट लाभ पर तथा शेष मात्रा 10 परसेंट लाभ पर बेच दिया। इस प्रकार से वह कुल मिलाकर 13 परसेंट लाभ प्राप्त करता है तो 9 परसेंट लाभ पर बेची गई मात्रा क्या होगी? तो बच्चों देखिएगा, अगर हम एसपी की बात करें, ठीक है ना, या फिर लाभ की बात करते हैं बच्चों, अगर हम प्रॉफिट की बात करते हैं तो प्रॉफिट बराबर क्या होता है? तो यहाँ आप कह सकते हैं प्रॉफिट इक्वल टू सीपी और गुणा में प्रॉफिट परसेंट, ठीक है बच्चों। तो देखिए बच्चों, अगर आप प्रॉफिट का एलिगेशन लेकर चलते हैं, ठीक है ना, तो आपका जो रेशियो आएगा वो किसका आएगा, क्रय मूल्य का। तो बच्चों यहाँ पर अगर हम प्रॉफिट की बात करें तो पहले में प्रॉफिट कितना है आपका, तो 20 परसेंट, ठीक है ना, तो यह आपका 20 परसेंट, पहले में आपका 20 परसेंट, और बच्चों दूसरे में कितना है, तो दूसरे में आपका 9 परसेंट है, ठीक है। और बच्चों अगर दोनों को मिला दिया जाए, ठीक है ना, इस तरह से कुल मिलाकर उसे कितने का, 13 परसेंट पर, ठीक है ना। तो बच्चों कुछ मात्रा वह 20 परसेंट पर बेचता है और कुछ मात्रा वह 9 परसेंट के लाभ पर, अगर दोनों को मिला दिया जाए तो बच्चों यहाँ आपका 13 परसेंट का लाभ होता है ओवरऑल, यानी पूरे पर, ठीक है ना। और इस प्रकार का क्वेश्चन बच्चों हमने आपको बेसिक में भी समझाया होगा, प्रॉफिट एंड लॉस में आपको याद होगा ये बातें, ठीक है ना। तो बच्चों दोनों के बीच अंतर कितने का, तो सात का, दोनों के बीच अंतर कितने का, चार का। तो बच्चों यहाँ आपका जो क्रय मूल्य है, क्रय मूल्य के बीच का अनुपात क्या हो जाएगा, ठीक है ना, या मात्रा का अनुपात क्या हो जाएगा, आप कह सकते हैं मात्रा कह लीजिए, ठीक है ना। तो बच्चों यहाँ आपका जो मात्रा होगा, ठीक है, तो यहाँ आपका बच्चों मात्रा कितना हो जाएगा, अगर हम मात्रा की बात करते हैं तो मात्रा का अनुपात होगा चार और सात, ग्यारह। तो बच्चों ग्यारह का मान क्वेश्चन में कितना दिया हुआ है, 220। तो बच्चों एक का मान कितना, तो 20 के बराबर। यहाँ बच्चों आपको किसका मान निकालना है, तो 9 परसेंट पर लाभ, तो 9 परसेंट वाला अनुपात कितना है, सात। तो बच्चों सात का मान कितना हो जाएगा, तो यहाँ सात का मान या आपका 140 के बराबर। तो बच्चों यहाँ आपका सही उत्तर क्या हो जाएगा, तो इस प्रश्न का हमारा सही उत्तर होगा यह आपका डी ऑप्शन, तो D is the correct answer, ठीक है ना। अब इसके बाद फिर आपका आज का चौथा नंबर क्वेश्चन है बच्चों, देखिएगा चौथे नंबर क्वेश्चन में क्या कहा गया है, किसी व्यापारी के पास 50 किलो चावल है, इसमें से कुछ को वह 14 परसेंट मुनाफे पर और शेष को 6 परसेंट की हानि पर बेचता है। तो बच्चों कभी भी अगर प्रॉफिट की बात की जाएगी तो आप प्रॉफिट हमेशा प्लस में लेंगे, और अगर हानि की बात की जाएगी बच्चों तो उसे आप हमेशा माइनस में लेंगे। इस बात का हमेशा ध्यान रखना है। प्रॉफिट हुआ तो प्लस में लेकर चलेंगे और अगर लॉस हुआ है तो बच्चों माइनस में लेकर चलेंगे, ठीक है ना। तो बच्चों पहले वाले पर चौदह परसेंट का प्रॉफिट, तो यह आपका 14 परसेंट का प्रॉफिट, और बच्चों दूसरे पर शेष पर 6 परसेंट का लॉस। तो अगर लॉस हो रहा है बच्चों तो हम वहां माइनस में लेकर क्वेश्चन को सॉल्व करने की कोशिश करेंगे, ठीक है ना। ये बातें सही बच्चों को समझ में आई है। अब इसके बाद कुल मिला के उसे 40 परसेंट की हानि होती है। तो बच्चों कुल मिलाकर उसे कितने की हानि हुई है? तो 4 परसेंट का हानि, यानी अगर दोनों को मिला दिया जाए तो बच्चों उसे हानि कितने का है? चार का। तो बच्चों इन दोनों के बीच अंतर, तो बच्चों अगर अंतर देखना है बड़े में से छोटे को घटा दीजिए, तो इन दोनों में बड़ा कौन है? चौदह। चौदह में से माइनस चार को घटा दीजिए तो यह आपका चौदह प्लस चार कितना के बराबर बच्चों? तो यह आपका आठ। और फिर दूसरा आपका माइनस छह और माइनस चार, तो बच्चों माइनस छह और माइनस चार में बड़ा कौन सा होता है? तो माइनस चार होता है। तो बच्चों माइनस में आप जितनी दूर जाते जाएँगी संख्या उतनी छोटी होती जाएगी। तो यहाँ बच्चों आपका माइनस चार और माइनस और माइनस छह, तो बच्चों यहाँ आपका माइनस चार और प्लस में छह, तो कितना आ जाएगा? दो। और बच्चों मैंने आपको साफ साफ बताया, अगर दोनों के बीच अगर दोनों के बीच साइन सेम रहेगा तो डायरेक्ट दोनों को घटा दीजिए, छह में से चार गया कितना? दो के बराबर। और बच्चों अगर दोनों का साइन अलग अलग रहेगा, भाई एक आपका प्लस में है एक आपका माइनस में है, तो आप खुद बताएँ गैप ज्यादा हुआ कि नहीं हुआ? तो बच्चों अगर गैप आपका ज्यादा है तो आप कह सकते हैं दोनों को ऐड कर दिए, चौदह और चार कितना? अट्ठारह। तो बच्चों यहां आपका अनुपात क्या होगा? एक और नौ के बराबर। तो फिर बच्चों चौदह परसेंट के लाभ पर कितना चावल बेचा? तो चौदह परसेंट के लाभ पर, ठीक है ना, तो यानी एक का मान निकालना है तो एक और नौ, दस का मान बच्चों कितना क्वेश्चन में दिया हुआ है? अगर हम दस का मान देखें, दस का मान का मान बच्चों क्वेश्चन में कितना दिया हुआ है? तो यहाँ आपका पचास, तो बच्चों एक का मान कितना हो जाएगा? तो यह आपका पांच, ठीक है ना। तो बच्चों यहाँ आपसे पूछा गया है चौदह परसेंट लाभ पर, तो चौदह परसेंट पर अनुपात कितना है? एक। तो बच्चों एक का मान क्या हो जाएगा? पांच केजी। तो बच्चों इस प्रश्न का हमारा सही उत्तर क्या होगा? तो यह आपका पांच केजी हमारा इस प्रश्न का सही उत्तर हो जाएगा, ठीक है। उम्मीद है सभी बच्चों को सारी बातें समझ में आ रही होगी, कहीं कोई कंफ्यूजन नहीं रहा होगा, ठीक है बच्चों। अब देखिए इसके बाद फिर अगर हम नेक्स्ट क्वेश्चन पर आए, पांचवें नंबर क्वेश्चन पर आए, एक चिड़ियाघर में कुछ भाग, कुछ बाघ और मोर एक ही दरवे में रखे गए हैं। जब उनके सिरों की संख्या गिनी जाती है तो उनकी संख्या 200 है, जब उनके पैरों को गिना जाता है तब वह 700 होती है। तो कितने बाघ थे? अब देखिए बच्चों यहाँ आपका कुछ भाग थे, कुछ बाघ थे और कुछ मोर थे, ठीक है ना। तो बच्चों सबसे पहले अगर हम सर और पैर की बात करें तो यहाँ सिरों की संख्या की बात की गई है और फिर दूसरा पैरों को गिना गया। तो बच्चों अगर हम सर की बात करें तो दोनों के पास एक एक सर होता है, और अगर बच्चों पैरों की बात करें तो बाघ के पास चार पैर होता है, जबकि मोर के पास कितने पैर होंगे बच्चे? दो पैर होंगे, ठीक है ना। यहां से हम आसानी से कह सकते हैं, ठीक है ना। तो बच्चों देखिए अगर यहां हम सरों की संख्या देखें तो कितनी है? 200, यानी अगर 200 सर है बच्चों तो टोटल कितने लोग होंगे? तो टोटल 200 लोग होंगे कि नहीं? लोग कह लीजिए या 200 जानवर कह लीजिए, इंसान भी तो एक प्रकार का जानवर ही होता है, ठीक है ना। तो यहाँ टोटल जानवरों की संख्या कितनी होगी? तो 200 होगी, क्योंकि सरों की संख्या तो सब में एक होती है, अब किसी के दो सर तो होते नहीं है, तो ऑब्वियस सी बात है अगर 200 है टोटल, ठीक है ना, अगर मान लीजिए सब के सब बाघ होते, ठीक है ना बच्चों, अगर सब के सब बाघ होते और दूसरे कंडीशन में अगर सब के सब मोर होते, ठीक है ना, तो बच्चे अगर 200 के 200 सब बाघ होते तो उनके पैर कितने होते? तो भाई चार पैर होते, तो ये आपका कितना 800 होता ना। तो अगर बाघ की बात की जाए तो बाघ कितना, सभी पैरों की संख्या कितनी, 800। और बच्चों अगर हम मोर की बात करें तो अगर सभी के सभी मोर हुए होते तो यह आपका कितना पैर हुआ होता, 400 पैर, ठीक है ना। यह कितना पैर, तो यह आपका 400 पैर, तो यहाँ बच्चों आपका कितना पैर, तो यह आपका 400। लेकिन बच्चों अगर दोनों को मिला दिया जाए तो पैरों की संख्या है कितनी क्वेश्चन में, तो आप कहेंगे सर 700 है, साफ साफ दिख तो रहा है हमें, तो ठीक है दोनों को अगर मिला दिया जाए तो ओवरऑल पैरों की संख्या बच्चों कितनी है, तो यह आपका 700 के बराबर होगा ना। तो देखिए अगर हम एलिगेशन ले लें, दोनों के बीच अंतर ले लें, तो बच्चों 800 में से 700 घटा दे तो कितने के बराबर, तो आप कहेंगे सर 100 के बराबर। अच्छी बात है, ये आपका कितने के बराबर, तो ये आपका 100 के बराबर होगा ना। इसके बाद बच्चों अगर 700 में से 400 घटा दे तो यह कितना, तो यह आपका 300 के बराबर। तो बच्चों अगर हम अनुपात देखें तो यह आपका 3 अनुपात 1 के बराबर होगा, यानी बाघ अगर आपका, अगर बाघों की संख्या बच्चों 3 है तो मोर की संख्या कितनी है, 1 के बराबर, और टोटल जानवर होंगे कितने बच्चों, अगर 200 सर हैं तो टोटल संख्या कितनी रही होगी 200, तो 3 और 1 4, तो बच्चों 4 का मान कितना, तो 200, तो बच्चों 1 का मान कितना, तो 1 का मान 50। तो बच्चों आपसे क्वेश्चन में क्या पूछा गया है, किसका मान निकालना है, तो कितने बाघ थे, तो बच्चों बाघ की संख्या, तो बच्चों यहाँ बाघ का अनुपात कितना आया है 3, तो बच्चों 3 का मान कितना हो जाएगा, तो यह आपका 150। तो बच्चों हमारा इस प्रश्न का सही उत्तर क्या हो जाएगा, तो यह आपका 150, B is the correct answer, ठीक है ना, सिंपल तरीका है। तो बच्चों मिश्रण में इस प्रकार के क्वेश्चन अक्सर आपको देखने को मिलेगा। आप चैप्टर का पूरा नाम देखें तो मिश्रण एंड एलिगेशन। एलिगेशन कहते हैं बच्चों, एलिगेशन आपका कोई चैप्टर नहीं होता है, बस यह एक मेथड होता है जो कि सारे के सारे चैप्टर में यूज होता है। ऐसा कोई भी चैप्टर नहीं है जहां ये यूज ना होता हो, ठीक है ना। इसके बाद फिर है आपका, किसी नगर की जनसंख्या अस्सी हजार है, यदि इसमें शिक्षित व्यक्तियों की संख्या 6% तथा अशिक्षित व्यक्तियों की संख्या 10% की वृद्धि होने से कुल जनसंख्या छियासी हजार हो जाएगी, तो अशिक्षित व्यक्तियों के आरंभ में संख्या क्या थी। तो बच्चों देखिए यहाँ पर दो प्रकार के लोग हैं और टोटल एक गांव में कितने लोग हैं, अस्सी हजार। कुछ लोग पढ़े लिखे हैं और कुछ लोग अशिक्षित हैं, ये बात साफ-साफ कहा गया है, ठीक है ना। तो शिक्षित व्यक्ति कितने हैं, 6%, अशिक्षित कितने अशिक्षित कितने हैं? तो ये आपका दस परसेंट, ठीक है, ये बढ़ जाते हैं। तो टोटल जनसंख्या कितनी बढ़ जाती है? छियासी हजार। तो बच्चों सबसे पहले यह देख लीजिए कि टोटल जनसंख्या बढ़ी क्या है, ठीक है ना। तो बच्चों अगर टोटल जनसंख्या बढ़ी है तो उसमें कुछ लोग शिक्षित वाले भी आए हैं और कुछ लोग अशिक्षित वाले भी आए हैं, तो ऑब्वियस सी बात है। तो अगर हम कुल इंक्रीमेंट की बात करें तो आपका बच्चों कुल वृद्धि कितना हो जाएगा? अगर हम कुल वृद्धि की बात करें तो देखिएगा यहाँ आपका कुल वृद्धि कितना हो जाएगा, इस बात को समझने की कोशिश करते हैं। तो कुल वृद्धि बच्चों यहाँ आपका होगा, तो बच्चों पहले अस्सी हजार था, अब छियासी हजार हो गया है, तो बढ़ा कितना है? तो ये आपका छह हजार। कितने पर बच्चों? तो यहाँ आपका अस्सी हजार पर। तो बच्चों सौ पर कितना हो जाएगा? तो यह आपका एक दो और एक और दो, तो यह आपका कितना हो जाएगा? तो यह आपका बच्चों साढ़े साढ़े सात परसेंट, यह आपका कितना? साढ़े सात परसेंट, ठीक है ना। पंद्रह चौके साठ, पंद्रह बटा में दो, साढ़े सात। तो बच्चों अगर हम शिक्षित की बात करें, तीन जगह भाई ये आपका शिक्षित वालों की बात की गई है, ये आपका शिक्षित और यहाँ आपका अशिक्षित की बात कर लें, ठीक है ना। तो बच्चों इंक्रीमेंट जो है शिक्षित वालों में, एजुकेटेड वालों में कितना हुआ है? तो यहाँ आपका छह परसेंट दिया हुआ है, और अनएजुकेटेड वालों में बच्चों कितना हुआ है? तो यह आपका दस परसेंट। और बच्चों दोनों को मिला दिया जाए तो पूरे गांव में यह इंक्रीमेंट कितना हुआ है? तो आपका सात दशमलव पांच के बराबर। तो बच्चों बड़े में से छोटे को घटा दीजिए, तभी तो आप एलिगेशन लगा पाएंगे। एक सिंपल सा तरीका फॉर्मेट हमने बताया है कि बड़े में से छोटे को घटाना, ठीक है ना बच्चों। तो देखिए इन दोनों के बीच अंतर कितने का? तो यह आपका दो दशमलव पांच का। इन दोनों के बीच अंतर कितने का? तो एक दशमलव पांच का। बच्चों दोनों में प्रतिशत लगा है तो प्रतिशत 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 से प्रतिशत कट जाएगा, तो ढाई से पांच बार में और ढाई से तीन बार में, तो यह अनुपात क्या होगा? पांच और तीन। तो बच्चों पांच और तीन आठ, तो बच्चों आठ का मान क्वेश्चन में कितना दिया हुआ है? अस्सी हजार। तो बच्चों एक का मान क्या हो जाएगा? तो एक का मान बच्चों दस हजार। तो बच्चों आपसे क्वेश्चन में पूछा क्या गया है, किसकी संख्या? तो आरंभ में अशिक्षित व्यक्तियों कितने थे? तो बच्चे अशिक्षित पहले कितने थे? तो यह आपका तीन हजार, यही तो आपसे पूछा गया है। तो बच्चों इस प्रश्न का हमारा सही उत्तर क्या हो जाएगा? तीस हजार। तो बच्चों A option is your correct answer, ठीक है ना। तो यही बच्चों हमारा सही उत्तर हो जाएगा, तीस हजार इस प्रश्न का सही उत्तर होगा। समझ में आया सही बच्चों को? तो यह आपका सिंपल तरीका है। तो बच्चों मिक्सचर में अक्सर एक क्वेश्चन आपको मिलेगा, मिक्सचर और एलिगेशन। एलिगेशन खास करके बस एक मेथड होता है जो हर चैप्टर में लगता है, ठीक है ना। मैक्सिमम चैप्टर में आपका एलिगेशन लगता है। ये आपका एक बस एक तरीका होता है सॉल्व करने का, बस बच्चों एक तरीका होता है, इसके अलावा कुछ भी नहीं होता है। अब देखिएगा इसके बाद बच्चों फिर एक्स, वाई और जेड तीन समान धारियों धारिता वाले बोतलों में दूध और पानी का अनुपात क्रमशः दो और तीन, एक और चार, पाँच और छह है। तीनों को एक ही बर्तन में डाल देने पर उसमें दूध और पानी का अनुपात क्या होगा? तो बच्चों यहाँ एक बात साफ साफ कहा गया है, तीन समान धारिता वाले बोतल। तो साफ साफ कहा गया तीन समान धारिता वाले बोतल, तो तीनों की धारिता क्या है, सेम है। यानी अगर हम बात करें अगर एक लीटर का ये है तो ऐसे ही दो बोतल और हैं और वो भी कितने कितने लीटर के हैं, तो एक एक लीटर के हैं। इस बात का ध्यान आपको रखना है, साफ साफ बच्चों क्वेश्चन में कहा गया है, ठीक है ना। तो अब यहां से सबसे पहले अगर हम देखें अनुपात की बात करें तो ये आपका x हो गया, दूसरा आपका y हो गया और तीसरा आपका z हो गया। तो बच्चों मिल्क और वाटर, तो सबसे पहले मिल्क और वाटर का अनुपात हम देखें तो यह आपका दो और तीन दिया हुआ है पहले में, दूसरे में कितना दिया हुआ है, एक और चार दिया हुआ है, और बच्चों तीसरे में कितना दिया हुआ है, पांच और छह दिया हुआ है। तो बच्चों सबसे पहले आप देख लीजिए कि तीनों का आयतन क्या बराबर है या अलग-अलग है। तो आप कहेंगे सर पहले का आयतन टोटल पांच के बराबर है, दूसरे का आयतन टोटल पांच के बराबर है और तीसरे का आयतन छह पांच ग्यारह है। तो क्या बच्चों तीनों का आयतन बराबर है क्या? तो आप कहेंगे नहीं सर, तीनों का आयतन हमें अलग-अलग दिख रहा है। तो बच्चों अगर तीनों का आयतन अलग-अलग दिख रहा है तो आपका काम क्या होगा, पहले इनके आयतन को आपस में बराबर कर दीजिए। तो बच्चों अगर इनके आयतन को आप बराबर करना चाहते हैं तो सबसे पहले किस किस संख्या से गुणा करने, करना पड़ेगा, इसे ग्यारह से करना पड़ेगा, इसे ग्यारह से करना पड़ेगा, इसे पांच से। तो बच्चों यह आपका कितना हो जाएगा, ग्यारह दूना बाईस और यह आपका ग्यारह तिया तैंतीस, और फिर यह आपका ग्यारह इका ग्यारह, ग्यारह चौके चौवालीस, फिर यहाँ आपका पांच पांच पच्चे पच्चीस और पांच छह तीस। तो बच्चों अब अगर हम सबको जोड़ें तो 22 और 33 55, 11 और 44 55, 25 और 30 55। अब बच्चों तीनों का जो आयतन है वह समान हुआ है कि नहीं हुआ? तो आप कहेंगे हाँ सर बिल्कुल समान हो गया है। तो बच्चों अगर तीनों का आयतन समान हुआ है, तीनों को एक बोतल में हम डाल देंगे, ठीक है ना। तो तीनों को आप एक बोतल में डाल दीजिए तो टोटल दूध कितना हो जाएगा, तो पांच दो सात एक आठ, ठीक है ना, दो दो चार एक पांच, ये आपका 58 और दूसरा चार तीन सात तीन तीन छह एक सौ सात, तो आपका आंसर क्या होगा 58 is to one zero seven. तो बच्चों आपका जो सही आंसर होगा वह कौन सा ऑप्शन होगा, तो ये आपका ए ऑप्शन होगा, 58 is to one zero seven हमारा इस प्रश्न का सही उत्तर हो जाएगा। बच्चों उम्मीद है सही बच्चों को सारी बातें समझ में आ रही होगी, कहीं कोई कंफ्यूजन या कोई डाउट रहा हो तो जरूर बताएंगे, ठीक है ना। सिंपल तरीका था ये आपका, ठीक है ना।
तो बच्चों अगर तीन समान धारिता वाला, तो कीवर्ड आपका क्या है, इस बात को ध्यान देना जरूरी है। तीन समान धारिता वाले, यानी तीनों की धारिता बच्चों क्या है, बराबर है, तीनों की कैपेसिटी क्या है बच्चों, बराबर है। तो पहला आपका काम क्या होगा, तीनों की धारिता को बराबर करना। तो बच्चे अगर एक बार तीनों की धारिता आप बराबर कर देते हैं तो फिर क्वेश्चन को आप आसानी से सॉल्व कर सकते हैं, कहीं कोई दिक्कत नहीं आएगी, ठीक है ना। इसके बाद तो देखिए बच्चों अब हम आते हैं आठवें नंबर क्वेश्चन में। तो आठवें नंबर क्वेश्चन में क्या कहा गया, इस बात पर ध्यान देते हैं। तो तीन बर्तन ए, बी और सी में दूध और पानी के मिश्रण का अनुपात एक, दो और पांच है तथा प्रत्येक बर्तन में दूध तथा पानी का क्रमशः दो अनुपात तीन, तीन अनुपात दो तथा सात अनुपात तीन के अनुपात में है। तो सभी को एक साथ मिला देने पर प्राप्त मिश्रण में पानी की प्रतिशतता क्या होगी। तो बच्चों सबसे पहले अगर हम ए, बी और सी की बात करें तो बच्चों जैसे अगर हम किसी बर्तन की बात करते हैं तो यहां साफ-साफ कहा गया तीन बर्तन का अनुपात एक, दो और पांच है, यानी पहला बर्तन अगर आपका एक लीटर का है तो दूसरा बर्तन दो लीटर का है और तीसरा लीटर तीसरा आपका पांच लीटर का है। यह आपका अनुपात दिया हुआ है बर्तन का, ठीक है ना। यानी यहां आप कह सकते हैं यह आपका आयतन का अनुपात है। जैसे एक बोतल ये एक लीटर का है तो दूसरा दो लीटर का, तीसरा पांच लीटर का, ठीक है ना। तो देखिए सबसे पहले अगर इस अनुपात में चाहिए तो पहले बच्चों आप अनुपात को बराबर कर दीजिए और उस अनुपात को बराबर करने के बाद अगर उसे हम एक, दो और पांच से गुणा कर दें तो चीजें आपकी आसान हो जाएगी, उसी अनुपात में आसानी से आ जाएगी। तो चलिए बच्चों हम क्वेश्चन को सॉल्व करने की कोशिश करते हैं। देखिएगा सबसे पहले अगर हम यहाँ ए लिख दें, यह आपका बी और यह आपका सी। तो बच्चों पहले आपका व्हाट, आपका अनुपात क्या है, दो और तीन के बराबर, तो ये आपका कितना हो जाएगा, दो और तीन के बराबर। इसके बाद अगर बी की बात करें तो बी का अनुपात क्या हो जाएगा, तो ये आपका तीन और दो के बराबर। इसके बाद अगर बच्चों हम सी की बात करते हैं तो ये आपका सात और तीन के बराबर, यह कितना हो जाएगा, सात और तीन। तो बच्चों यहां से आप साफ-साफ देख सकते हैं इसका आयतन पांच, इसका आयतन पांच और इसका आयतन दस के बराबर। तो बच्चों सबसे पहला काम मैंने आपको बताया कि इसके आयतन को आप बराबर कर लीजिए। <clears throat> तो बच्चों बराबर करने की कोशिश करते हैं, तो अगर हम बराबर करें तो ये आपका दो, ये आपका दो और ये आपका एक से, तो अब ये भी पांच दूना दस, ये भी पांच दूना दस, ये भी आपका दस एका दस। लेकिन बच्चों यहाँ समान आयतन तो कहा नहीं गया था, इससे पहले वाले क्वेश्चन में कहा गया था समान आयतन, ठीक है। तो समान आयतन में करने का प्रोसेस ये होगा। तो अब बच्चों यहां पर फिर आपको जिस अनुपात में चाहिए तो उस अनुपात से आप गुणा कर दीजिए। तो बच्चों यहाँ अनुपात क्या चाहिए, एक, दो और पांच। तो बच्चों यहाँ आप एक से गुणा कीजिए, यहाँ आप दो से गुणा कीजिए और यहाँ बच्चों आप पांच से गुणा कीजिए। तो बच्चों यहाँ आपको ओवरऑल किससे किससे गुणा करना है इस बात को हम समझ लेते हैं। तो देखिए यहाँ आपका इससे गुणा करना है दो दूना चार और पांच एका पांच। तो बच्चों अगर यहाँ गुणा करें दो से तो यह आपका दो दूना चार और तीन दूना छह, यह आपका चार से चार तिया बारह और चार दूना आठ। इसके बाद बच्चों अगर इसे हम पांच से गुणा करें तो यह आपका सात पचे पैंतीस और पांच तिया पंद्रह। अब बच्चों आप अगर ध्यान दें यहाँ से तो देखिए क्या यह एक, दो और पांच के अनुपात में है, चलिए चेक कर लेते हैं। तो छह और चार दस के बराबर, दूसरा आठ और बारह बीस के बराबर, तीसरा पैंतीस और पंद्रह पचास के बराबर। तो बच्चों यह आपका कैंसिल होगा, तो क्या अनुपात एक, दो और पांच के बराबर होगा या नहीं होगा? बिल्कुल। तो बच्चों यही बात निकली कि नहीं निकली? तो अब यहां से हम तीनों को अगर एक बर्तन में डाल दिया जाए तो बच्चों दूध आपका एक साथ हो जाएगा और पानी आपका एक साथ हो जाएगा। तो बच्चों यहां से आपका ऐड कर दीजिए तो यह आपका 51 के बराबर और यह आपका 29 के बराबर, ठीक है ना। तो बच्चों अगर आपका मिल्क इक्यावन है तो पानी कितना है, भाग में उनतीस के बराबर है। तो यहाँ वाटर का प्रतिशत चाहिए बच्चों, तो वाटर का प्रतिशत उनतीस और कितने में से, तो यह आपका टोटल 80 में से। तो बच्चों 100 में से कितना, तो यह आपका कितना पांच बार में और यह आपका चार बार में। तो बच्चों इसको हम सॉल्व करेंगे तो यह आपका छत्तीस दशमलव दो पांच परसेंट होगा। आसानी से आप सॉल्व कर सकते हैं, ठीक है ना। ये 145, 145 को चार से भाग देंगे तो छत्तीस दशमलव दो पांच हमारा आंसर आ जाएगा। उम्मीद है सही बच्चों को सारी बातें समझ में आई होगी, कहीं कोई डाउट नहीं रहा होगा, ठीक है ना बच्चों। तो इस प्रकार का क्वेश्चन जनरली एग्जाम में आपको काफी देखने को मिलेगा। तो इस प्रकार का क्वेश्चन बच्चों अगर आपको एग्जाम में देखने को मिलता है तो आपको सबसे पहला काम क्या करना पड़ेगा, सबसे पहले आप आयतन को बराबर कर लीजिए। एक बार अगर बच्चों आप आयतन को बराबर कर लेते हैं, उसके बाद जिस अनुपात में आपको चाहिए होगा उस अनुपात से आप गुणा कर दीजिए, तो वहां से बच्चों आपको आंसर प्राप्त हो जाएगा, ठीक है ना। तो ये आपका सबसे बेहतरीन तरीका है, एकदम आसान तरीके से कर लेंगे। और किसी मेथड से करते हैं तो बच्चों आपका बहुत लेंदी हो जाएगा और वो प्रोसेस करना पॉसिबल नहीं रहता है, ठीक है ना। चलिए देखिए इसके बाद फिर नाइन्थ नंबर क्वेश्चन है। नाइन्थ नंबर क्वेश्चन की बात करें तो बच्चों यहाँ आपका क्वेश्चन में क्या कहा गया है, इस बात को समझने की कोशिश करते हैं। राम एक, राम के व्यय और बचत में चार और एक का अनुपात है। यदि उसकी आय 20% बढ़ जाए ताकि बचत में 12% बढ़ जाए तो व्यय कितना परसेंट बढ़ जाएगा। तो बच्चों एक बात ध्यान दीजिएगा, अगर हम व्यय यानी एक्सपेंडिचर को अगर हम सेविंग के साथ बचत के साथ जोड़ देंगे तो आपका क्या आ जाएगा, तो आप कहेंगे सर यह हमारा आय आ जाएगा, या फिर आप कह सकते हैं आय बराबर क्या होगा, व्यय प्लस बचत। तो बच्चों व्यय और बचत का जो मिश्रण होगा वह क्या होगा, आय होगा, ये बात कह सकते हैं। अगर व्यय को बचत से हम जोड़ दें तो इन दोनों का मिश्रण वह क्या हो जाएगा, आय हो जाएगा। जैसे आप बच्चों अस्सी रुपए खर्च करके आए हैं और आपकी जेब में अभी बीस रुपए बचा हुआ है, तो आपकी आय कितनी होगी, तो आप कहेंगे सर अस्सी रुपए खर्च किया है और बीस रुपए हमने बचाया है, यानी टोटल मार्केट हम कितना लेकर गए थे, सौ लेकर गए थे, यानी आपकी जो आय है वह क्या हो जाएगा, व्यय प्लस बचत यानी सौ के बराबर, ये बात आप कह सकते हैं। तो बच्चों यहाँ आप व्यय को रख लीजिए, ऊपर आप व्यय को रख लीजिए। खैर ये परसेंटेज में आपको याद होगा, हमने बताया था इसको अगर सौ मान लें, ठीक है, इसको दस मान लें, इसको दस मान लें, ये आपका बढ़कर 120 हो जाएगा और बचत भी 112 हो जाएगा। तो इस प्रकार से क्वेश्चन हमने आपको समझाया था, परसेंटेज आपको याद होगा। लेकिन अगर हम एलिगेशन से लगाना चाहें, चूंकि ये मिश्रण का चैप्टर है, तो बच्चों यहां आप बचत को लिख लीजिए, ठीक है, तो यहाँ आपका सबसे पहले व्यय और बचत का अनुपात कितना दिया बच्चों, तो चार और एक दिया हुआ है। यह आपका कितना दिया हुआ है, चार और एक दिया हुआ है। उसकी आय 20 परसेंट बढ़ जाती है, तो बच्चों 20 परसेंट बढ़ती है तो आय को आप कहाँ लिखेंगे, तो ये आपका 20 बीच में आएगा। और फिर बचत कितना बढ़ गया है, तो ये आपका 12 बढ़ गया है। तो बच्चों इसका मान आपको निकालना है, ठीक है ना, ये आपका x है, x का मान निकालना है। तो बच्चों इन दोनों के बीच का अंतर कितना है, 8। इन दोनों के बीच का अंतर कितना है, 8। तो बच्चों 8 से 4 हुआ होगा, ये कब हुआ होगा, जब अनुपात में 2 से कटा होगा, तो इसका मान यहाँ क्या रहा होगा, क्या 2 रहा होगा, ठीक है ना। अब बच्चों ये वाला मान दोनों के बीच में होता है, ठीक है, तो ये इस वाले मान की बात करें तो यह एक से छोटा होगा तो दूसरे से बड़ा होगा, एक से छोटा होगा दूसरे से बड़ा होगा। तो बताइए x का मान हम क्या रख दें जिससे यहाँ पर 2 आ जाए। तो बच्चों अगर यहाँ हम 22 रख दें तो अभी तो 22 में से 20 को घटाएंगे तो आपका कितना आ जाएगा, 2 आ जाएगा, ठीक है। तो बच्चों जो मिश्रण होता है वो बीच वाला मान होता है, एक से बड़ा होता है, एक से छोटा है। तो बच्चों ये वाला मान 20 से छोटा है तो ये वाला मान क्या होगा, 20 से बड़ा होगा। तो बच्चों यहाँ x का मान क्या आ जाएगा, तो ये आपका 20 और प्लस 2 यानी कितना परसेंट, तो ये आपका 22 परसेंट हमारा इस प्रश्न का सही उत्तर हो जाएगा। तो बच्चों यहाँ से अगर हम ध्यान दें तो आंसर क्या होगा, 22। गलती से 18 मत कर दीजिएगा, ठीक है ना। इन्हीं सब बातों को समझना। अब यहाँ का, यहाँ अगर हम फॉर्मूला लगाने लगेंगे ना तो यही फॉर्मूला बच्चों आपको अक्सर दिक्कत करता है, ठीक है ना। तो यहाँ एक्स वाई जेड वाला फॉर्मूला नहीं लगाना है, नहीं तो बहुत लेंदी हो जाएगा। सिंपल तरीका लगाना है कि मिश्रण वाला जो भाग होगा वह एक से बड़ा होगा और एक से छोटा होगा, एक से बच्चों बड़ा होगा और एक से क्या होगा, छोटा होगा। इस बात को ध्यान रखना है हमेशा, ठीक है ना। अब देखिए इसके बाद फिर आपका नेक्स्ट क्वेश्चन है, कुणाल को प्रत्येक सही उत्तर के लिए 4 अंक मिलते हैं और वह प्रत्येक गलत उत्तर के लिए 3 अंक होता है। 50 प्रश्न हल करने में वह पंचानवे अंक पाता है, तो उसने कितने प्रश्न सही हल किए हैं। तो बच्चों इस प्रकार का क्वेश्चन अक्सर आपको एग्जाम में देखने को मिलेगा, ठीक है ना। देखिएगा कुणाल को प्रत्येक सही उत्तर देने के लिए 4 अंक मिलता है और प्रत्येक गलत के लिए उसे 3 अंक खो देता है। तो बच्चों 3 अंक खो देता है यानी माइनस में 3 होता है। अगर एक प्रश्न आप गलत कर देते हैं तो माइनस में 3 अंक मिलेगा और अगर एक सही कर देते हैं तो बच्चों आपको प्लस में 4 मिलेगा। यही बात आपसे कहा गया है। तो देखिए बच्चों सबसे पहले अगर 50 प्रश्न है, ठीक है ना, और आपको मिला कितना है, पंचानवे मिला है, तो बच्चों पंचानवे मिला है यानी कुछ प्रश्न आपका सही हुआ है और कुछ प्रश्न बच्चों आपका गलत हुआ है, ठीक है ना। उसी प्रकार से आपको पंचानवे मिला है। अगर बच्चे सभी आपका सही होता, अगर आपका सभी सही होता तो बच्चों आपको कितना मार्क्स मिलता, तो आप कहें सर 50 क्वेश्चन था और एक क्वेश्चन सही करने पर 4 अंक, यानी आपको कितना मिलता, 200। अगर बच्चों सभी क्वेश्चन को आप गलत कर देते, अगर सभी क्वेश्चन को आप गलत कर देते तो बच्चों गलत करने पर आपको कितना मिलता, देखिए बच्चों, अगर सभी को आप गलत कर दे कर देते तो भाई 50 क्वेश्चन था, सब में तीन तीन कट जाता, तो तीन तीन कट जाने पर कितना, तो यह आपका डेढ़ सौ के बराबर, ठीक है। तो बच्चों अगर सभी क्वेश्चन को आप सही करते तो आपको कितना नंबर मिलता, 200 नंबर। अगर बच्चों आप सभी क्वेश्चन को गलत करते तो आपका कितना नंबर कट जाता, तो यह आपका डेढ़ सौ। लेकिन बच्चों कुछ क्वेश्चन आपने सही किए हैं, कुछ गलत किए, यानी दोनों का जो मिश्रण है, आप कह सकते हैं कुछ क्वेश्चन हमने सही किया है बच्चों और कुछ क्वेश्चन हमने गलत किया। तो बच्चों दोनों का जो मिश्रण होगा वह क्या होगा, क्या पंचानवे मार्क्स मिला है, यानी कुछ क्वेश्चन आपने सही किया है और कुछ क्वेश्चन आपने गलत किया है, तो यह आपका कितना मिला है, पंचानवे। तो बच्चों दोनों के बीच अंतर कितने का, घटा दीजिए 105। और बच्चों मैंने बताया था अगर दोनों का साइन अलग होगा, एक प्लस होगा एक माइनस होगा, एक प्लस होगा एक माइनस होगा, तो बच्चों गैप क्या हो जाएगा, ज्यादा हो जाएगा। तो बच्चों अगर गैप ज्यादा है तो दोनों को जोड़ दीजिए, तो यह आपका 245 के बराबर, ठीक है बच्चों। तो आप पांच से काटिए तो पांच से कितने बार में कट जाएगा, तो पांच चौके बीस, पांच पच्चे पच्चीस, ठीक है ना, सॉरी पांच नौवा पैंतालीस, पांच नौवा पैंतालीस। और उसके बाद पांच से पांच दूना दस, पांच एका पांच, फिर सात से सात सत्ते उनचास, सात तिया इक्कीस, यानी अगर आप तीन क्वेश्चन गलत करते हैं तो सात क्वेश्चन आपका सही होता है, ठीक है ना। यह अनुपात क्या है, सात और तीन दस। तो बच्चों दस का मान क्वेश्चन में कितना दिया हुआ है, तो आप कहेंगे सर पचास के बराबर। तो बच्चों एक का मान क्या होगा, तो आप कहेंगे सर पांच के बराबर। तो बच्चों अगर एक का मान पांच है तो आपसे पूछा गया कितने प्रश्न सही किए हैं, तो बच्चों आप बताएं कितने प्रश्न सही हुए हैं, तो क्या अनुपात में सात हुए हैं, तो बच्चों सात का मान कितना हो जाएगा, तो सात पचे पैंतीस। तो बच्चों यहाँ आपका आंसर क्या हो जाएगा, तो यह आपका उत्तर होगा पैंतीस परसेंट। हमारा इस प्रश्न का एकदम सही उत्तर हो जाएगा, ठीक है। समझ में आया है सभी बच्चों को, उम्मीद है सभी बच्चों को सारी बातें समझ में आ रही होंगी, ठीक है ना। तो बच्चों यहाँ आपका आंसर क्या हो जाएगा, यह आपका 35 आंसर हो जाएगा। तो आपने टोटल कितने प्रश्न सही किए हैं बच्चों, तो यह आपका 35 के बराबर, ठीक है ना। अब देखिएगा इसके बाद फिर आपका 11 नंबर है। देखिए ये भी क्वेश्चन बच्चों आपका बहुत बेहतरीन क्वेश्चन है। इस प्रकार के क्वेश्चन अगर एग्जाम में आते हैं तो आपको एक बार सोचना पड़ जाएगा, ठीक है ना। देखिए किसी मिश्र धातु में तांबा, जस्ता और टीन दो, तीन और एक में के अनुपात में है तथा एक अन्य मिश्र धातु में तांबा, टीन और सीसा है। तो बच्चों यहाँ आपका तांबा, टीन और सीसा है, यहाँ जस्ता, तांबा और टीन है, ठीक है ना। और तीनों का अनुपात दिया हुआ है। यदि दोनों मिश्र धातु की समान भार हो तो बच्चों साफ साफ कहा गया है दोनों में भार क्या है, सेम है, दोनों में भार क्या है, सेम है। तो नई मिश्र धातु में प्रति किलोग्राम सीसे का भार क्या होगा। तो बच्चों देखिए सबसे पहले अगर हम जस्ता की बात करें तो पहले वाले में जस्ता तो बच्चों पहले वाले में जस्ता के बारे में कहा गया है, फिर क्या हो रहा है, पहले वाले में जस्ता, दूसरे में फिर तांबा, इंग्लिश में लिख देते हैं जस्ता, दूसरे में तांबा, तीसरे में टीन और चौथे में आपका सीसा, ठीक है ना, या फिर इसे हम लेड, ठीक है। अब देखिएगा इसके बाद सबसे पहले जस्ता, तांबा और टीन का अनुपात दो, तीन और एक के बराबर दिया गया है, और उसके बाद फिर तांबा, टीन और सीसा का अनुपात कितना दिया हुआ है, तो इस प्रकार से दिया हुआ है। लेकिन बच्चों अगर आप ध्यान दें इस बात को, तो ये आपका तीन, दो, पांच और छह, इसका आयतन कितना है, छह के बराबर, इसका चार, पांच, चार, नौ, तीन, बारह। तो बच्चों ये तो दो गुना है ना, जबकि कहा गया है कि पहले वाला और दूसरे वाला दोनों की आयतन क्या दिया हुआ है, समान होना चाहिए। दोनों का आयतन क्या होना चाहिए, समान होना चाहिए। तो बच्चों पहले वाले को दो से गुणा करना पड़ेगा तभी तो ये बारह होगा। तो यहां से अगर हम पहले वाले को दो से गुणा कर दें तो ये आपका दो दूना चार, तीन दूना छह और दो एका दो, ठीक है ना, ये आपका आ जाएगा। और ये तो कोई दिक्कत नहीं है, पांच, चार और तीन रहने ही दीजिए, इसमें कोई कुछ करने की आवश्यकता नहीं है। अब देखिए ये भी छह, चार, दस और बारह, पांच, चार, नौ, तीन, बारह, तो दोनों अब बारह किलोग्राम का है, दोनों का आयतन क्या है बच्चों, बराबर है, ठीक है। तो अब यहां आपसे पूछा गया है तो तीसरी मिश्र धातु में, तो ये बच्चों आपका क्या हो जाएगा, चार जस्ता होगा और ये आपका छह पांच ग्यारह, चार दो छह और ये आपका तीन। तो बच्चों अगर दोनों को मिला दें तो ये आपका टोटल अनुपात बन जाएगा। और यहां से आपका कहा गया है तीसरी मिश्र धातु बनाई जाए तो नई मिश्र धातु में प्रति किलोग्राम सीसे का भार क्या होगा। तो बच्चों यहाँ सीसे का भार कितना है, तो आप कहेंगे सर यहाँ सीसा हमारा तीन के बराबर है। बच्चों तीन है टोटल कितने में से, तो बारह और बारह चौबीस, या फिर सबको जोड़ दीजिए, ये आपका पंद्रह, पंद्रह और नौ चौबीस। तो बच्चों तीन बटा में चौबीस क्या हो जाएगा, तो ये आपका एक बटा में आठ भाग। तो आपका आंसर क्या हो जाएगा, एक बटा में आठ भाग। तो हमारा इस प्रश्न का सही उत्तर क्या होगा, तो एक बटा में आठ हमारा इस प्रश्न का सही उत्तर हो जाएगा, ठीक है ना बच्चों। इसी प्रकार से आगे क्वेश्चन भी हम देखते हैं। तो ये आपका सिंपल तरीका है, अगर आप क्वेश्चन को इस प्रकार से अगर सॉल्व करेंगे तो बच्चों क्वेश्चन को आप आसानी से कर ले जाएंगे, कहीं कोई दिक्कत नहीं आएगी, ठीक है ना। समझ में आया है कि नहीं आया है बच्चों? देखिए पहले वाले में जस्ता, तांबा और टीन दिया हुआ है, दूसरे वाले में तांबा, टीन और लीड दिया गया है। लेकिन एक बात कहा गया है कि दोनों मिश्र धातु के समान भार को लेकर, तो बच्चों दोनों का भार क्या दिया हुआ है, समान दिया हुआ है, ठीक है ना। तो पहले दोनों के भार को अगर हम समान कर दे बच्चों, तभी तो क्वेश्चन को हम आगे बढ़ सकते हैं, ठीक है ना। तो बच्चों यहाँ आपका टोटल सीसा कितना है, तीन, और टोटल कितने में से, चौबीस में से, तो ये आपका एक बटा में आठ भाग, ठीक है ना।
इसके बाद दस हजार की राशि को कुल भाग आठ परसेंट वार्षिक दर पर तथा शेष दस परसेंट वार्षिक दर पर उधार दिया जाता है, तो औसत वार्षिक ब्याज नौ दशमलव दो हो जाता है। तो दोनों भाग क्रमशः क्या है? तो बच्चों देखिए, यहाँ आपका दस हजार टोटल है, पहले भाग पर कितना परसेंट? आठ परसेंट, दूसरे भाग पर कितना परसेंट? दस परसेंट, और दोनों को मिला दिया जाए तो औसत कितना? नौ दशमलव दो। तो पहला भाग आपका आठ परसेंट, दूसरा भाग बच्चों आपका दस परसेंट, और अगर दोनों को मिला दिया जाए तो यह आपका नौ दशमलव दो परसेंट हो जाएगा बच्चों। तो इन दोनों के बीच अंतर कितना होगा? तो आप कहेंगे एक दशमलव दो। इन दोनों के बीच अंतर कितना? दशमलव आठ। तो बच्चों दशमलव चार से काट दिए तो चार दूना आठ और चार तिया बारह। तो बच्चों यहाँ पांच का मान क्वेश्चन में क्या दिया हुआ है? तो यह आपका दस हजार, तो एक का मान कितना? तो यह आपका दो हजार के बराबर। तो बच्चों आपसे पूछा गया दोनों भाग, तो निकाल दीजिए, तो दो का मान कितना हो जाएगा? तो यह आपका चार हजार। और फिर बच्चों अगर हम तीन का मान निकालना चाहते हैं तो यह आपका छह हजार। तो बच्चों हमारा इस प्रश्न का उत्तर क्या होगा? तो यह आपका चार हजार और छह हजार इस प्रश्न का सही उत्तर हो जाएगा। ठीक है बच्चों, तो यह आपका सिंपल इंटरेस्ट का क्वेश्चन है। वहां भी मैंने ये क्वेश्चन बताया था और मैंने कहा था एलिगेशन वाले मेथड से ही बच्चों हम कर सकते हैं, ठीक है ना। तो अगर हम शॉर्टकट यूज करना चाहते हैं तो बच्चों हम चाहें तो एलिगेशन वाले तरीके से कर सकते हैं, ठीक है ना। तो यह आपका सबसे सिंपल तरीका है, आसानी से कर लेंगे। पहला भाग का पर कितना दिया हुआ है ब्याज? तो आठ परसेंट, दूसरे दूसरे पर कितना दिया हुआ? दस परसेंट, दोनों को मिला दिया जाए तो कितना? नौ दशमलव दो। तो आपका दशमलव आठ और एक दशमलव दो, तो ये दो और तीन, तो पांच का मान दस हजार, तो एक का मान दो हजार, तो तीन दो का मान चार हजार और तीन का मान छह हजार। तो यही बच्चों आपका क्या हो जाएगा? आंसर हो जाएगा, ठीक है ना। <coughs> सिंपल तरीका है आपका। उम्मीद है सही बच्चों को सारी बातें समझ में आ रही होगी, कहीं कोई दिक्कत नहीं रहा होगा, ठीक है बच्चों। अब देखिए इसके बाद फिर बच्चों अब ये आज का लास्ट क्वेश्चन है हमारा। एक व्यापारी ने दो साहूकार से कुल दो हजार कर्ज लिया, एक को आठ परसेंट वार्षिक तथा दूसरे को छह प्रतिशत वार्षिक दर से उधार दिया। एक वर्ष के बाद साधारण ब्याज के रूप में उसे एक सौ छत्तीस रुपए चुकाए, तो आठ परसेंट की दर से कितना धन उधार दिया है? तो बच्चों एक भाग आपका आठ परसेंट है और दूसरा भाग आपका छह परसेंट है, लेकिन कुल पर कितना है? एक सौ छत्तीस परसेंट। तो बच्चों अगर हम कुल दर की बात करें तो आपका दोनों को मिलाकर कुल दर कितना है? तो आप निकाल लीजिए, तो एक सौ छत्तीस रुपए मिला है। और बच्चों कितने पर? तो ये आपका एक साल में कितने पर? तो बच्चों ये आपका दो हजार पर। तो बच्चों सौ पर कितना, यही बात कहा गया है। तो बच्चों ये जीरो से जीरो कटा, तो दो से आप काट दीजिए, तो दो से छह बार में और फिर दो, तो ये आपका छह दशमलव आठ होगा बच्चों, बिल्कुल होगा। तो बच्चों सबसे पहला पहले वाले दर कितना दिया हुआ है? आठ परसेंट, दूसरा दर कितना दिया हुआ है? छह परसेंट, और दोनों को मिला दिया जाए तो बीच में दर क्या हो जाएगा बच्चों? छह दशमलव आठ, है ना। कुल पर कितना बच्चों दिया हुआ है? तो छह दशमलव आठ के बराबर। यहां से ये बात बच्चों आप आसानी से कह सकते हैं। तो बच्चों देखिए अगर यहां से हम एलसीएम ले लें, सॉरी यहां से अगर हम अंतर ले लें तो ये आपका क्या हो जाएगा? दशमलव आठ परसेंट होगा।
परसेंट हम छोड़ देते हैं क्योंकि अंतर लेते वक्त प्रतिशत से प्रतिशत आपका कट जाएगा जब हम अनुपात निकालेंगे तो। तो ये आपका दशमलव आठ का अंतर और ये आपका एक दशमलव दो का अंतर। तो बच्चों ये आपका दो बार में और ये आपका तीन बार में। तो बच्चों तीन और दो पांच, तो बच्चों पांच का मान क्वेश्चन में कितना दिया हुआ है, तो बच्चों पांच का मान कितना दो हजार। तो बच्चों एक का मान क्या हो जाएगा, तो एक का मान होगा कितना, तो 400। तो बच्चों अगर एक का मान 400 है तो आपसे पूछा गया है 8% वाला, तो 8% वाला अनुपात कितना है बच्चों, तो यह आपका दो के बराबर। तो बच्चों दो का मान कितना हो जाएगा, तो यह आपका 200, सॉरी 400 दूना 800, कितना हो जाएगा 800। तो बच्चों यहाँ आपका आंसर क्या होगा 800। तो बच्चों इस प्रश्न का हमारा सही उत्तर क्या हो जाएगा 800। ठीक है, तो सिंपल क्वेश्चन है, इस प्रकार के क्वेश्चन अक्सर बच्चों आपको एग्जाम में देखने को मिलेगा। तो एलिगेशन केवल और केवल एक मेथड होता है, ठीक है ना, जो हर चैप्टर में लगभग लगभग यूज होता है। और बच्चों इसका जो कॉन्सेप्ट है वो कॉन्सेप्ट क्या है हमने आपको बता दिया। अगर दो या दो से अधिक मिश्रण दिया गया है और अगर उसे हम मिला दें तो एक मिश्रण तैयार होगा, ठीक है ना। और जब मिश्रण तैयार होगा उसको बीच में रखेंगे, ये दोनों के बीच का मान होगा, हमेशा ध्यान रखना है। और बड़े में से छोटे को घटाना है, बड़े में से छोटे को घटाना है और फिर आपका अनुपात निकल जाएगा। तो यहाँ आपका अनुपात निकल गया है, तो आप कह सकते हैं कि पहला भाग आपका 800 है और दूसरा भाग कितना है 1200। तो बच्चों यहाँ से हम आसानी से क्वेश्चन को सॉल्व कर सकते हैं, कहीं कोई दिक्कत नहीं है। बातें सभी को समझ में आई है। और बच्चों एकदम पढ़ाई रेगुलर करते रहिए क्योंकि आपके पास समय बहुत कम है और जितना अधिक पढ़ेंगे उतना अधिक बच्चों आपको फायदा होगा। समझ में आया है बच्चों? चलिए बच्चों इसी के साथ हम कल मिलते हैं, अलविदा लेते हैं। कल इसी समय पर मिलते हैं इसी जोश और इसी उत्साह के साथ। तब तक के लिए सभी बच्चों को नमस्कार, जय हिंद, लव you all बच्चों।